अच्छा सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना आपने आमले के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन क्या आपने भुई आमले के बारे में सुना है सायद नहीं सुना होगा दर असल बहुत कम ही लोग इसके बारे में जानते हैं यह एक जरीबूटी है तो अगर आपके घर में थोरी सी भी जगह हो तो इस पौधे को जरूर लगा लें यह पीलिया में काफी फाइदे मंद होता है इसके लिए इसे जर सही तुखार लें और इसका काड़ा बना लें और इसे सुबह साम सेवन करें इसे पीलिया ठीक हो जाती है लिवर में सुजन होने पर भूई आमला का रस और पुनर्वा के रस का सेवन करें इसे लिवर की सुजन कम होने लगती है और धीरे धीरे ठीक हो जाती है काफी दिनों से खांसी से प्रेसान हो तो भूई आमला तथा दुलसी के पतियों का काड़ा बना कर पीना चाहिए इसे खांसी ठीक हो जाती है डाइबिटीज के रोगियों को भूई आमले और काली मिर्च का सेवन करना चाहिए इसे डाइबिटीज कंट्रोल रहती है और कोई भी प्रेशानी नहीं होती है मुह में छाले होने पर भूई आवले के पत्तों को चबा कर खाना चाहिए इसे मुह की छाले ठीक हो जाती है दोस्तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें सेर करें और चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें धन्यवाद